This is Innovledia.
Hello and welcome. Autodesk Maya 2020 में नया Project कैसे क्रिएट करते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ऑलराइट, Maya में नया Project क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा फाइल मेनू में। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा Project विंडो का, ठीक है। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा जो कि होगा Project विंडो का डायलॉग बॉक्स। यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस मिलेगा, जैसे कि सबसे पहला ऑप्शन है करंट Project. यहाँ पे आपको पहले से एक नाम दिख रहा है because ये एक Project फोल्डर है जो पहले से ही क्रिएटेड है, मतलब एक Project है जो पहले से ही क्रिएटेड है जिस पे अभी हम लोग का काम हो रहा है या खुला हुआ है Maya में, ठीक है। तो न्यू Project क्रिएट करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे न्यू जो ऑप्शन दिया हुआ है उस पर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने से यहाँ पे दिख रहा है आपको, यहाँ पे हम लोग नाम सेट कर सकते हैं Project का और यहाँ पे लोकेशन लोकेशन चूज़ कर सकते हैं कि हम लोग को कहाँ पे वो Project को क्रिएट करना है या कहाँ पे Project सेव करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो नाम है आपको एक चीज़ नोटिस करने मिल रहा है, यहाँ पे स्पेस नहीं अंडरस्कोर दिया हुआ है दो वर्ड्स के बीच में। ये इसलिए because Maya का जो नेमिंग कन्वेंशन है उसमें स्पेस एक्सेप्ट नहीं होता है, मतलब स्पेस अलाउड नहीं है देना। उसमें आप कोई भी स्पेशल कैरेक्टर्स भी यूज़ नहीं कर सकते हैं, आप मेनली अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं और मैं कभी-कभी हाइफन भी यूज़ कर लेता हूँ, बट मेनली अंडरस्कोर ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है। या फिर आप कोई स्पेस या अंडरस्कोर ना ही दे, आप डायरेक्टली भी कोई नाम लिख सकते हैं, जैसे कि माई Project. इसमें क्या हो गया, आपको ना ही अंडरस्कोर देना पड़ा, ना ही हाइफन और ना ही कोई स्पेस, किसी भी चीज़ का ज़रूरत नहीं पड़ा, ठीक है। ये हो गया हम लोग का Project का नाम। इस नाम से एक फोल्डर तैयार होगा जो कि हम लोग का Project फोल्डर होगा, ठीक है। इसको कहते हैं project root directory. Alright, उसके बाद हम लोग यहाँ पे आएंगे तो लोकेशन दिया हुआ है, यहाँ से हम लोग लोकेशन ब्राउज कर सकते हैं। एक फोल्डर का आइकन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो हम लोग चूज़ कर सकते हैं कि कहाँ पे हम लोग को ये Project क्रिएट करना है, ठीक है। इस नाम से जो Project क्रिएट होगा कहाँ पे वो क्रिएट होगा। अभी ये पहले से ही सिलेक्टेड है लोकेशन कि कहाँ पे ये Project क्रिएट होगा। ऑलराइट, इस वक्त ये क्रिएट होगा सी ड्राइव में, Maya Projects के नाम से एक फोल्डर बना हुआ है, उसके अंदर ये माई Project नाम से एक फोल्डर क्रिएट होगा जो कि Project का रूट फोल्डर होगा। और यहाँ पे नीचे जब आएंगे तो यहाँ पे प्राइमरी Project लोकेशंस का आपको एक हेडिंग दिख रहा है और उसके नीचे इतना सारा जो नाम लिखा हुआ है क्या है, ये सारा हो गया डिफरेंट टाइप्स ऑफ फाइल्स, ठीक है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ फाइल्स जो Maya यूज़ करता है या Maya में ज़रूरत पड़ता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, बहुत तरह का अलग अलग टाइप्स ऑफ फाइल्स का यूज़ होता है Maya में।
तो Maya का Project फाइल से रिलेटेड जितना भी फाइल्स है, अलग अलग टाइप्स ऑफ फाइल्स, उन सबको स्टोर करने के लिए अलग अलग इसी तरह का नाम से और भी सब डायरेक्टरीज क्रिएट किया जाता है। इनको सब डायरेक्टरीज कहते हैं। और यहाँ पे आपको जो बॉक्सेस में लिखा हुआ नाम जो दिख रहा है, ये सारा नाम से एक एक फोल्डर क्रिएट होगा इस रूट फोल्डर के अंदर, ठीक है। तो इसीलिए इसको रूट फोल्डर कहा जाता है और ये सारा फोल्डर्स को सब डायरेक्टरीज, बिकॉज ये सब फोल्डर्स की तरह काम करता है। लेकिन इससे क्या होता है कि सारा का सारा फाइल्स बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड रहता है। जितना भी अलग अलग types of files Maya project file में यूज़ होता है वो सारा फाइल्स एकदम ऑर्गेनाइज्ड रहता है ये सारा फोल्डर्स के अंदर। ऑलराइट, वैसे तो आप ये सारा फोल्डर्स का नाम को चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से रख सकते हैं, सेट कर सकते हैं, बट अगर आप डिफ़ॉल्ट रहने दें तो बहुत बेटर होता है, बिकॉज धीरे धीरे आपको आदत हो जाता है। नहीं तो हमेशा अगर आप अपना नेमिंग कन्वेंशन यूज़ कीजिएगा तो प्रॉब्लम ये होता है कि कहीं और अगर आप जाएंगे काम करने और वहाँ पे अगर जो स्टूडियो या लोग हैं अगर वो लोग नेमिंग कन्वेंशन का यूज़ नहीं करते जैसा आप करते हैं तो आप फंस जाएंगे, आपको आदत नहीं रहेगा। तो इसीलिए डिफ़ॉल्ट जो भी नाम है इसके साथ अगर आप काम करें तो आपको आदत पड़ जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा फोल्डर में किस तरह का फाइल को स्टोर किया जाता है, ठीक है। और आप ये सारा लोकेशंस भी चूज़ कर सकते हैं। देख रहे हैं यहाँ पे जितना भी फोल्डर का आइकन दिया हुआ है, ब्राउज का ऑप्शन है, इससे आप लोकेशन चूज़ कर सकते हैं कि कहाँ पे आपको सेव करना है। ये बाय डिफ़ॉल्ट रूट फोल्डर के अंदर ही क्रिएट होगा सारा फोल्डर्स, बट चाहे तो आप कहीं और भी क्रिएट कर सकते हैं, जो कि सही नहीं है करना, बट ऑप्शंस दिया हुआ है कि कर सकते हैं आप ऐसा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ नीचे आएंगे तो सेकेंडरी Project लोकेशंस आपको देखने मिल रहा है। सेकेंडरी Project लोकेशंस हम लोग का क्या हो गया, ये और भी अलग अलग टाइप्स ऑफ फाइल्स है, मतलब फर्दर कैटेगरी है, मतलब एक कैटेगरी का और सब कैटेगरीज आप बोल सकते हैं, जिसको स्टोर करने के लिए ये सारे जो फोल्डर्स आपका तैयार हुआ था सब डायरेक्टरीज, उसके अंदर भी फोल्डर्स तैयार होता है। जैसे यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है रेंडर डेटा, यहाँ पे भी रेंडर डेटा आपको मिलेगा। देखिए रेंडर डेटा का नाम से एक फोल्डर है, लेकिन उसके अंदर यहाँ पे दिखा रहा है कि और फोल्डर्स तैयार होगा, जैसे कि डेप्थ, आईपीआर इमेजेस और फिर शेडर्स, फिर फर, और उसके अंदर भी और फोल्डर्स फर फाइल्स। तो इस तरह से और भी सब कैटेगरीज तैयार करके उसके अंदर और भी अलग अलग टाइप्स ऑफ फाइल्स को स्टोर किया जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि Maya का जो Project फोल्डर रहता है बहुत ही ज़्यादा हाईली ऑर्गेनाइज्ड रहता है। ऑलराइट, इसको करते हैं कोलैप्स। ठीक उसी तरह से ट्रांसलेटर डेटा लोकेशंस का भी एक टैब बना हुआ है, यहाँ पे उसका दिखा रहा है कि सारा ये जो अलग अलग टाइप्स ऑफ फाइल्स है ये सारा डेटा फोल्डर में स्टोर होगा, ठीक है। उसको कोलैप्स करते हैं, नीचे आएंगे तो कस्टम डेटा लोकेशंस का भी एक टैब बना हुआ है, इसमें हम लोग वो सारा का भी लोकेशन सेट कर सकते हैं। मतलब जैसे कोई प्लगइन अगर यूज़ कर रहे हैं उसका भी डेटा को हम लोग को कहीं पे सेव करना है तो उसके लिए भी हम लोग एक अलग से फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं जिसमें उसका डेटा सेव होगा, ठीक है। ये तो कस्टम इसलिए दिया हुआ है, बट ज़्यादातर आपको ये काम नहीं आएगा।
और ऊपर अगर जाएंगे तो मेनली ये सारा फोल्डर ही आपका काम आएगा। तो डिफ़ॉल्ट यहाँ पे जितना भी है वो सारा का सारा ऐसे ही रहने दे सकते हैं। इससे क्या होगा कि सारा का सारा फोल्डर्स क्रिएट हो जाएगा और आपका जितना ही फाइल्स है ऑर्गेनाइज रहेगा। आपको मेनली ये दोनों चीज़ पे फोकस करना है कि Project का नाम सेट करना है और कहाँ पे उसको क्रिएट करना है वो जगह आपको सिलेक्ट करना होगा, ड्राइव वो लोकेशन सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। और फिर हो जाने के बाद जब सारा चीज़ हो गया हो सेट तो आप यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद क्या होगा, वो Project फोल्डर वहाँ पे क्रिएट हो चुका है। मैं जाके आपको दिखा देता हूँ वहाँ पे दिस पीसी, यहाँ पे सी ड्राइव के अंदर Maya Projects फोल्डर था, ठीक है। इसको मैं ओपन करूँगा तो यहाँ पे देखिए माई Project नाम से एक फोल्डर तैयार हो गया है। इसको कहते हैं Project का रूट फोल्डर। यही हो गया हम लोग का मेन Project. इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे दिख रहा है आपको इतना सारा फोल्डर्स तैयार हो गया है जो कि वहाँ पे शो कर रहा था। ये सारे जो फोल्डर्स है इनको कहते हैं सब डायरेक्टरीज, ठीक है। ये अलग अलग टाइप्स ऑफ फाइल्स को स्टोर करने के लिए यूज़ होता है। और उसके अलावा आपको और एक चीज़ देखने मिल रहा होगा, वो है work space dot M E L. ये फाइल क्या हो गया, ये है Maya का Project डेफिनेशन फाइल। इसमें क्या रहता है, इसमें रहता है आपका सारा सेट ऑफ कमांड्स जो ये डिफाइन करता है कि ये जो अलग अलग टाइप्स ऑफ फाइल्स Maya का जो सेव होता है अलग अलग फोल्डर्स में, तो उसमें उस चीज़ का इंफॉर्मेशन रहता है कि वो सारा फाइल्स किस किस फोल्डर्स में सेव्ड है। सिर्फ इस Project फोल्डर में ही नहीं, बल्कि अगर आपका फाइल्स बाहर से कहीं से आपका इंपोर्ट हो रहा है Maya में, ठीक है, तो वो सारा का भी लोकेशन इस Project डेफिनेशन फाइल में स्टोर्ड रहता है as a set of commands. इसी का यूज़ करता है Maya वो सारा फाइल्स को ट्रेस करने के लिए या लोकेट करने के लिए कि उससे रिलेटेड जितना भी फाइल्स है, उसका Project फाइल से रिलेटेड जितना भी फाइल्स है वो कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है या कहाँ कहाँ पे स्टोर्ड है, ताकि जब भी हम लोग सीन खोलते हैं या Maya में जब भी Project फाइल ओपन करते हैं तो Maya दोबारा वो सारा फाइल्स को, लिंक्ड फाइल्स को रिलोड करता है। रिलोड जब करता है तो उसको लोकेशंस का ज़रूरत पड़ता है कि वो सारा फाइल्स कहाँ कहाँ पे स्टोर्ड है, वहाँ से वो दोबारा उसको रिलोड कर लेता है। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये सारा, जैसे कि यहाँ पे सोर्स इमेजेस एक फोल्डर है, ठीक है, इसमें हम लोग का सेव होता है सारा का सारा टेक्सचर फाइल्स। टेक्सचर फाइल्स मतलब ये सारा यहाँ पे आपको दिख रहा है फ्लोर में कैसे यहाँ पे आपका बना हुआ है टाइल्स, ये सारा क्या हो गया कि इमेजेस हो गया। और यहाँ पे जो बॉल पे आपको दिख रहा है कवर चढ़ा हुआ है Innovledia का, ये भी हो गया आपका एक इमेज है, ठीक है। ये सारा बाहर से हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ता है और ये सारा हम लोग को टेक्सचर्स को चढ़ाना होता है बॉल के सरफेस के ऊपर, फ्लोर का सरफेस के ऊपर।
तो ये सारा क्या हो गया, एक्सटर्नल फाइल्स हो गया। और Maya क्या करता है, इसको हमेशा रिलोड करता है जब भी हम लोग फाइल ओपन करते हैं। तो अगर हम लोग का मान लीजिए फाइल कहीं बाहर से हम लोग इंपोर्ट किए थे और फिर वो लोकेशन हट गया या किसी वजह से, जैसे कोई पेन ड्राइव से लिए हो तो पेन ड्राइव अब नहीं है कनेक्टेड, तो ऐसा केस में क्या दिखाएगा, Maya दिखाएगा कि फाइल मिसिंग हो गया, टेक्सचर्स मिसिंग हो गया। तो ऐसा ना हो इसीलिए हम लोग Project फोल्डर क्रिएट करते हैं। Project फोल्डर क्रिएट करने से क्या होता है कि सारा जितना भी टेक्सचर फाइल्स है वो सारा टेक्सचर फाइल्स हम लोग इस सोर्स इमेजेस के अंदर हम लोग स्टोर करके छोड़ देते हैं। इसमें स्टोर करने से क्या होता है कि Maya को इजीली मिल जाता है कि ये जितना भी टेक्सचर फाइल्स है वो सारा इस फोल्डर के अंदर होगा, बिकॉज ये फोल्डर उसी के लिए बना हुआ है। फिर Maya जब आउटपुट निकालता है तो कहाँ पे निकालता है, इमेजेस फोल्डर में। फ़िलहाल ये Project फोल्डर खाली है बिकॉज ये अभी न्यूली क्रिएटेड है, तो इसमें आपको कुछ नहीं मिलेगा देखने। पर अगर हम लोग बाहर जाएंगे थोड़ा इस Project फोल्डर में, ठीक है, ये मेरा क्रिएटेड है पहले से, और इसको अगर ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा सोर्स इमेजेस में सारा टेक्सचर फाइल्स है। देखिए यहाँ पे टाइल्स का इमेज है, उसका बम्प, एंड यहाँ पे देखिए Innovledia का टेक्सचर, वो जो बॉल पे चढ़ा हुआ है वो यही टेक्सचर है, ठीक है। उसके बाहर जाएंगे तो यहाँ पे देखिए इमेजेस फोल्डर में क्या होता है कि यहाँ से जो भी थ्री डी व्यू में जो भी है इसका जब आउटपुट निकलता है रेंडर होके, वो इमेजेस फोल्डर में जाके सेव होता है। यहाँ पे देखिए रेंडर्ड आउटपुट, ठीक है, रेंडर्ड आउटपुट ऐसा दिखेगा आपको। तो Maya में जब Project फाइल रेंडर हो जाता है तो वो ऐसे आउटपुट प्रोड्यूस करता है, और ये आउटपुट कहाँ पे सेव होता है, आपका इमेजेस फोल्डर में। ऑल राइट, और Maya का जो Project फाइल्स है वो आपका हमेशा सेव होगा सीन फोल्डर के अंदर, ठीक है। देखिए यहाँ पे zero one underscore ball dot M A, यहाँ पे देखिए Maya का टाइटल बार में आपको दिख रहा है zero one underscore ball dot M A का नाम से एक फाइल है जिसको ओपन किया गया और उसका लोकेशन भी शो कर रहा है। ऑल राइट, अब अगर आपको Maya का Project कभी शेयर करना हुआ या कभी ले जाना हुआ या कहीं पे आपको रिमोटली काम करना हुआ तो Maya का Project फोल्डर को आप डायरेक्टली यहाँ से पिकअप करके लेके जा सकते हैं। मतलब यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं, सेंड टू, और ले करके जा सकते हैं। और अगर आपको ये Project किसी को भेजना रहा तो आप Maya Project फोल्डर को आर्काइव भी कर सकते हैं यूजिंग सेवन जिप या फिर send to compressed zip folder. देखिए यहाँ पे बन गया my project dot zip folder. इसमें सारा का सारा Project फाइल्स होगा और आप ये जिप फाइल को भेज सकते हैं किसी को भी, जिसको भी आपको भेजना है Project. और जब भी आपको Project कैरी करना रहेगा तो हमेशा Project फोल्डर को ही कैरी करें, उसके अंदर का कोई सीन फाइल उठा के ना ले जाए।
बिकॉज अगर ऐसा करेंगे तो उससे रिलेटेड जितना भी फाइल्स है जो उस पर डिपेंडेंट है या लिंक्ड अप है या एसोसिएटेड है वो सारा फाइल्स मिसिंग हो जाएगा, जैसे कि स्पेशली टेक्सचर फाइल्स। तो इसलिए कभी भी ऐसा ना करें। ये पूरा Project फोल्डर उसी लिए बना हुआ है कि आप इसको ले जा सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं। ये उसी लिए बना हुआ है और ये एकदम ऑर्गेनाइज्ड रहता है। इसमें सारा फाइल आपको मिल जाएगा, कोई फाइल मिसिंग नहीं रहेगा। ये पूरा कंप्लीट Project है। तो इसी तरह से Maya में Project आप क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। और ये था Maya का Project का यूज़ या इम्पोर्टेंस। ऑल राइट, बाकी का टूल्स, कमांड्स एंड ऑप्शंस मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। Until then, thank you.